हाय एवरीवन, सभी का वार्म वेलकम है YET Your English Tutor पे। Vocabulary याद करना बड़ा आसान काम है, आधे घंटे में आप भी 15-20 वर्ड्स रट्टा मार के याद कर सकते हो। लेकिन चैलेंजिंग पार्ट ये है कि ये वर्ड्स कैसे याद रखे जाएं। एग्जाम की सिचुएशन में ये वर्ड्स जब आपको दिखें तो इनका मीनिंग आपको आता हो, और ये काम मैं करवाता हूँ आपको इन छोटे-छोटे बूस्टर्स की मदद से। बूस्टर्स में क्या होता है, जो भी Vocabulary आप एडिटोरियल्स के दौरान मेरे साथ पढ़ते हो इस शीट में, इस Vocabulary के कुछ हिस्से को हम रिवाइज करते हैं क्वेश्चंस के जरिए। तो शुरू करेंगे आज की class को बिना देरी के। जल्दी से एक लाइक और एक शेयर दे देना class को, ताकि इन क्लासेस को मैं रेगुलर रख सकूं। एक क्विज भी आपको दिखा रहा हूं, इस class में जो सीखोगे इस क्विज के ऊपर अप्लाई होगा। पहले इन 8 क्वेश्चंस को खुद से ट्राई दें, सॉल्यूशंस class के लास्ट में करवाऊंगा। हो सकता है आखिरी तक आप जो है 8 में से 8 मार्क्स खुद ही स्कोर कर लें बिना सॉल्यूशन दिए। कोशिश यही रखनी है हमें। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 90 क्वेश्चन हो चुके हैं पिछले पार्ट्स में, आज पार्ट नंबर 91। किसी चीज़ को एक्सप्रेस या स्टेट करना हो, कहना या व्यक्त करना हो क्लियरली यानी साफ शब्दों में, तो उसके लिए कौन सा वर्ड इंग्लिश में यूज़ करते हैं। अगर मुझे आपसे कोई बात कहनी है, साफ शब्दों में कहनी है, तो इस क्रिया को, इस वर्ब को मैं किस वन वर्ड से बता सकता हूँ? इंजेमिनेट से बताऊंगा, इनंसिएट से बताऊंगा, रीआइटरेट से बताऊंगा, या फिर इसको बताऊंगा जर्मिनेट से। एक ट्राई खुद से दो, जो वर्ड्स आपको आते हैं देखो, फिर मैं तो चारों ही वर्ड्स करवा दूंगा आपको। चलो देखो, एक्सप्रेस करना हो ना क्लियरली, उसके लिए एक सिंपल वर्ड है इंग्लिश में, आर्टिकुलेट। ये वर्ड आपको पता होगा, आर्टिकुलेट, किसी बात को साफ शब्दों में बोलना। अब देखो ये वर्ड तो यहाँ आया नहीं, अगर ये आया होता तो ये अपना आंसर बन जाता। अब इसका मतलब क्या है, आर्टिकुलेट का जो क्लोजेस्ट सिनोनिम है वो हमारा आंसर बनेगा, और आर्टिकुलेट का क्लोजेस्ट सिनोनिम होता है इनंसिएट। आ रही है बात समझ में? साफ शब्दों में किसी बात को किसी से कहना, या तो वो कहलाता है आर्टिकुलेट करना, या वो कहलाता है इनंसिएट करना। तो आंसर तो आपको यही मिल गया। अब बाकी के वर्ड्स को भी देख लेते हैं। देखिए, अगर मैं किसी बात को बार-बार दोहराता हूं ना, यानी कि रिपीट करता हूं, क्या करता हूं, रिपीट करता हूं, तो रिपीट के लिए एक अच्छा वर्ड है इंग्लिश में हमारे पास, रीआइटरेट। रीआइटरेट। अब देखो रीआइटरेट का एक एडवांस सिनोनिम है इंजेमिनेट। आ रही है बात समझ में, कनेक्शन समझ में आ रहा है? इनंसिएट तो मतलब साफ शब्दों में कहना, आर्टिकुलेट करना, लेकिन किसी बात को बार-बार कहना वो कहलाता है रिपीट करना या रीआइटरेट करना। एडवांस लैंग्वेज में उसको बोलते हैं क्या, इंजेमिनेट करना। तो ए और सी दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है, रिपीट करने की बात करते हैं। अब पांचवा कौन सा बचा है, चौथा वर्ड जर्मिनेट। जर्मिनेट जो है ना इंजेमिनेट से मिलता जुलता लगता है, लेकिन इसका मीनिंग अलग है। जर्मिनेट का मतलब होता है किसी चीज को प्रोड्यूस करना, किसी चीज को एंजेंडर करना। जर्मिनेट का मतलब है किसी चीज का निर्माण करना। अब ये सारे ही वर्ड्स आपको वोकैब शीट में अच्छे से करवा दिए गए हैं, एक बार मैं आपको दिखा देता हूं। पहले हम देखेंगे इनंसिएट को, है ना, इनंसिएट। तो इनंसिएट कहाँ गया, ये रहा।
Uh, हम्म, देख पा रहे हो ना, आर्टिकुलेट, इनंसिएट, टू स्टेट या express something clearly. Articulate speech is a major requirement for a leadership role. साफ शब्दों में कही गई बात जो है, स्पीच जो है, सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट होती है किसी भी लीडरशिप रोल के लिए। आर्टिकुलेट वर्ड की एक खासियत ये भी है कि ये वर्ब के साथ साथ एडजेक्टिव भी होता है। इस केस में ये एडजेक्टिव फॉर्म में यूज किया गया है। तो आर्टिकुलेट आपने देख लिया। और रिपीट के लिए हम यूज करते हैं रीआइट्रेट को, रीआइट्रेट को। तो रीआइट्रेट कहाँ है, ये रहा। इंजेमिनेट, रीआइट्रेट एक दूसरे के सिनोनिम है, to repeat something again and again. The prisoner ingeminated his request for mercy before the जज। प्रिजनर ने रिपीट किया अपनी रिक्वेस्ट को जो थी मर्सी की, दया की, जज के सामने। और तीसरा वर्ड था आपके पास जर्मिनेट। जर्मिनेट का मतलब होता है किसी चीज़ को प्रोड्यूस करना, जनरेट करना, इसको ब्रिंग अबाउट करना या एंजेंडर करना भी बोलते हैं। Continuous wars brought about a huge amount of destruction. लगातार चलती हुई वॉर्स ने जर्मिनेट किया, ब्रिंग अबाउट किया एक बहुत बड़ी मात्रा को जो है तबाही की। बैठ गए तीनों वर्ड्स दिमाग में। एंजेंडर इसका बहुत अच्छा सिनोनिम है, एनजेंडर, एनजेंडर इसको आर्टिकल में, मतलब इसको आप वर्ड को बहुत बार देखेंगे। चलो आ जाओ नेक्स्ट वर्ड पे। आर्टिकुलेट आपका आंसर हो गया, इनिशिएट यहाँ पे है ना। नेक्स्ट वर्ड है अपना। चलो आगे बढ़ने से पहले ये जो class आप देख रहे हो ये एसएससी और बैंकिंग कोर्स का पार्ट है, आपको यूट्यूब पे मिल जाते हैं इसके छोटे-छोटे हिस्से, ताकि आप लोग भी इस पूरी जो है लर्निंग को एक्सपीरियंस कर पाएँ। ज़्यादातर कंटेंट अपना फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप जानते हैं, कुछ एक कंटेंट आपको एसएससी बैंकिंग कोर्स में मिलता है। तो ऐप को डाउनलोड कर लेना, कमेंट सेक्शन में उसका लिंक रखा है। राइटिंग का कोर्स भी अवेलेबल है जो भी 480 में मिल रहा है इस कोड के साथ में। एसएससी और बैंकिंग दोनों के कॉम्बोज अवेलेबल हैं अलग-अलग। सारा सिलेबस आपको एसएससी बैंक का अपडेटेड पैटर्न के हिसाब से कवर करवाया जा रहा है। कोई क्वेरी हो, सवाल हो ऐप से रिलेटेड, ये नंबर है, इस पर व्हाट्सअप करें, टीम से आप बात कर सकते हैं। चलो नेक्स्ट वर्ड है, ब्लैंक में भरना है आपको सूटेबल वर्ड को, और ब्लैंक आपके सामने है। The wrestler gave an splendid performance and the nation's dream of winning a wrestling gold manifested, realised, materialised, या यार ये दो बार आ गया मैनिफेस्टेड, है ना। ऐसा समझ लो तीन ही आंसर है अपने पास, ए बी और सी। चौथे को निकाल दो क्योंकि ये रिपीट हो रहा है ना, या इसकी जगह रख देते हैं none of the above, none of the above. कोशिश करो आप, फिर इन तीनों वर्ड्स का डिफरेंस बताऊंगा क्या इनका मीनिंग होता है। चलो, रेसलर ने एक स्प्लेंडिड यानी शानदार परफॉर्मेंस को दिया, बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया, और देश का जो नेशन का ड्रीम था, सपना था जीत लेने का, विन कर लेने का रेसलिंग नाम के गेम में गोल्ड मेडल को, ये सपना जो है कुछ हुआ। अब देखो हिंदी में समझें तो इसका मतलब आ रहा है साकार हुआ, सपना साकार हो गया, सपना सच हो गया। और सच होने के लिए एक वर्ड हमें इंग्लिश में चाहिए। अब इन वर्ड्स को ध्यान से समझना। देखिए पहला वर्ड है मैनिफेस्ट, ठीक है, एक सेकंड रुको, मैनिफेस्ट, और एक वर्ड है मटेरियलाइज। इन दोनों का मतलब होता है किसी चीज का सच बनना, सच बन जाना, ठीक है, सच बन जाना। और दो वर्ड और हैं, रियलाइज और एक्चुअलाइज। इन दोनों का मतलब होता है किसी चीज को सच बना देना, मतलब समझ रहे हो ना, मर जाना और मार देने में क्या फर्क होता है? मरने को बोलते हैं डाई, मार देने को बोलते हैं किल। आ रही ना बात समझ में? तो दोनों अलग अलग वर्ड्स हैं। वैसे ही सच बनने के लिए होता है मटीरियलाइज या मैनिफेस्ट, और सच बना देने के लिए होता है रियलाइज या एक्चुअलाइज। जब आप अपने सपनों को सच बनाते हैं, जब अपने सपनों को रियलाइज करते हैं, एक्चुअलाइज करते हैं, तब आपके सपने सच बन जाते हैं, वो मटेरियलाइज होते हैं, मैनिफेस्ट होते हैं। तो ये जो है ना, ये एक हैपन वर्ब है। अगर आपने बेसिक ग्रामर मेरे साथ पढ़ी है तो हैपन वर्ब्स वो होती हैं जिसमें सब्जेक्ट में डूअर कोई नहीं होता, अपने आप से कोई काम हो रहा है, है ना। तो ये हैपन वर्ब्स हैं। तो हैपन वर्ब हमको यूज़ करनी है, सपने सच हो गए हैं, तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा मटीरियलाइज, मटीरियलाइज्ड और मैनिफेस्टेड दोनों को। तो A and D both are answer, A and B both are answer. बात समझ में आ रही है? सी मेरा आंसर है नहीं है। आगे बढ़ेंगे, इस डिफरेंस को याद रखना दोनों वर्ड्स के बीच का, अगले किसी क्वेश्चन में यूज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fill in block both the blanks with a suitable word. दोनों ही ब्लैंक्स को एक सूटेबल वर्ड से फिल करो। इस वाले को और इस वाले को दोनों में एक ही वर्ड आना चाहिए ताकि दोनों सेंटेंस सही बन जाएं, पूरा मीनिंगफुल जो है सेंटेंस बने। चलो, India needs to convince Russia to end the war. India को जरूरत है कि रशिया को कन्विंस करे ताकि वॉर को खत्म किया जा सके। और किस पे है war? War on Ukraine, Ukraine के ऊपर। और कह रहा है क्यों? कह रहा है इसलिए ताकि in order to, in order to का मतलब होता है इस मकसद से, और मकसद क्या है? इन चारों में से एक काम करना, और वो काम है इसके जियोपॉलिटिकल ड्रीम का, और वो ड्रीम है पीसफुल वर्ल्ड का। तो इंडिया को रशिया को मनाना है कि वॉर खत्म करे यूक्रेन पे, और ये मकसद होगा इंडिया का कि वो अपने जियोपॉलिटिकल ड्रीम को ये कर सके। जियोपॉलिटिकल समझते हैं ना, भू वैश्विक, पूरी दुनिया को लेकर के भारत का जो सपना है, तो जो सपना है ना उसको इंडिया ये कर सके, और वो सपना है एक शांति प्रिय दुनिया का जिसमें कोई भी वॉर्स नहीं होती। मीनिंग से समझ पा रहे होंगे आपको, यहाँ पे इंडिया को साकार करना है, अपने सपने को सच करना है, पीसफुल वर्ल्ड जो है दुनिया में लेकर के आना है। अब दूसरा सेंटेंस देखो, Russia needs to dash that this is not the era of war. Russia को जरूरत है ये करने की, और वो क्या चीज़ है कि ये जो है ना, ये एरा ऑफ वॉर नहीं है, ये युग जंग का नहीं है। थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन एग्जाम्स में मिल रहे हैं। अब इसका आंसर मैं आपको सीधे सीधे करवा देता हूँ। यहाँ पे आंसर आएगा रियलाइज। अब कैसे आएगा? ये चारों वर्ड्स आप अभी ऑलरेडी कर चुके हो। वर्ड्स कैसे थे ये? देखो रियलाइज वर्ड था ना, इसका मीनिंग क्या था? किसी चीज़ को साकार करना या एक्चुअलाइज करना, एक्चुअल बनाना। खुद से नहीं साकार होगी, साकार करना है तो साकार करने के लिए रियलाइज तो यूज होने ही वाला है। इंडिया को रियलाइज करना है, अपने ड्रीम को साकार करना है। लेकिन रियलाइज वर्ड का एक और मीनिंग भी है, और वो होता है किसी चीज़ का एहसास होना। कई बार आप बोलते हो ना, यार मुझे रियलाइज हुआ, मतलब मुझे एहसास हुआ।
समझ रहे हो ना, थोड़ी सी कहानी अजीब सी बनी हुई है, पर एक बार दिमाग में बैठ गई तो बहुत ईजी है। कहानी ये है कि मटेरियलाइज और मैनिफेस्ट का मतलब होता है साकार होना। तो जियोपॉलिटिकल ड्रीम तो हमें साकार करना है, तो करने के लिए तो रियलाइज या एक्चुअलाइज यूज करेंगे। ये दोनों वर्ड्स आपस में एक दूसरे से डिफरेंस हैं, लेकिन रियलाइज जो है ना ये अपने आप में और भी एक मीनिंग रखता है, वो होता है एहसास होना, किसी चीज़ का फील आना। तो उसके हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पे रियलाइज साकार होने की बात करेगा, यहाँ पे इस चीज़ की एहसास करवाने की बात करेगा। तो Russia needs to realise that this is not the era of war. आगे बात समझ में, सी आपका आंसर है। अगेन यहाँ पे लिख लेना none of the above. D में क्या कॉमन ए और डी एक जैसे हो गए हैं तो सेम, सेम जो है इनमें आपको आंसर मिल रहा है। आ जाओ नेक्स्ट वर्ड पे, 94 पे। What does the word silhouette means? Silhouette नाम के वर्ड का क्या मीनिंग होता है? सबसे पहली चीज सिल्यूट वर्ड है ना, इसकी स्पेलिंग को ध्यान रख लो, बार बार करवाता हूं क्योंकि एग्जाम में पूछी जाती है। इसको बोलते हैं सिल्यूट। वो लिखते कैसे हैं? पहले लिखेंगे सिल, फिर लिखेंगे हो और लास्ट में लिखेंगे at, E double T E, सिल हो एट, तीनों जोड़ दोगे तो बन जाएगा सिल्यूट। तीन ब्रेक्स करके तोड़ोगे ना तीन स्पेलिंग को तीन पार्ट्स में, तभी लिख पाओगे। लिख करके देख लो एक बार, दिमाग में बैठ जाएगी। सिल्यूट का मतलब होता है रूपरेखा। रूपरेखा। मान लीजिए आप आठ घंटे पढ़ने वाले हैं, उस आठ घंटे की एक रूपरेखा बनाते हैं, ब्लूप्रिंट बनाते हैं। भाई शुरू के दो घंटे मैं एडिटोरियल पढ़ूंगा, रीडिंग करूंगा, उसके बाद एक डेढ़ घंटा मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, फिर रीजनिंग पढ़ने वाला हूं आधा घंटा, उसके बाद जीएस करूंगा एक घंटा, फिर इंग्लिश का थोड़ा रिवीजन करूंगा। समझ गए? तो एक रूपरेखा आपने बना ली, ब्लूप्रिंट। अब उसके अंदर और भी चीज़ें होंगी, डिटेल्स होंगी, उनकी बात आप नहीं कर रहे हैं। इंग्लिश में क्या पढ़ेंगे, मैथ्स में क्या पढ़ेंगे, वो डिटेल्ड है, उसकी बात नहीं हो रही। तो बाहर की जो रूपरेखा होती है ना, उसको बोलते हैं सिल्यूट। आगे बात समझ में? तो आंसर क्या होगा? इंटरेस्टिंग पर्सनल स्टोरी नहीं होगा। A natural inclination towards something, inclination का मतलब होता है प्रवृत्ति या रुझान। किसी चीज़ के लिए रुझान भी नहीं होगा, ये प्रवृत्ति की बात भी नहीं हो रही। Outside features of something with a complex structure, किसी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर का रूपरेखा यानी आउटसाइड फीचर्स। सी आपका आंसर बन जाएगा। लास्ट वर्ड है ओपन हेडेडनेस। ओपन हेडेडनेस का मतलब होता है आपका हेड ओपन है, आपका दिमाग खुला है, दिल या दिमाग से बड़े खुले आदमी हो, दरिया दिल आदमी हो, है ना, ये आपकी ओपन हेडेडनेस होती है। सी आपका आंसर बन गया, ए बी डी नहीं बनेंगे। अब देखो चैलेंज यहाँ खत्म नहीं होता। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ ए बी और डी के लिए वन वर्ड्स क्या बनाओगे? सी तो आ गया आंसर, ठीक है। ए बी और डी के लिए कौन से वन वर्ड्स बनाओगे? चलो देखो ए के लिए एक वर्ड है हमारे पास इंग्लिश में एनेक्डोट। एक इंटरेस्टिंग पर्सनल स्टोरी आप बताते हो ना, देखो मैं वहाँ गया था, मुझे वहाँ एक आदमी मिला, एक औरत मिली, उस आदमी ने ये बोला, जो कहानियाँ बताते हो आप उसको इंग्लिश में बोलते हैं एनेक्डोट। ये वर्ड एडिटोरियल्स में कर चुके हो एनेक्डोट, फटाफट से आपको दिखा देते हैं।
An interesting personal story. She presented several anecdotes of her experience during her foreign trips. उसने कई सारे एनेक्डोट्स दिए, अपनी पर्सनल स्टोरीज बताई उसके अनुभवों की, एक्सपीरियंस की उसकी फॉरेन ट्रिप्स के दौरान। इसको रिसाइटल भी बोलते हैं क्योंकि आप रिसाइट कर रहे हैं, अपनी मेमोरी से किसी कहानी को सबको बता रहे हैं। तो पहला वन वर्ड तो हो गया आपका एनेक्डोट, याद रहेगा आपको। अब आ जाओ बाकी के वन वर्ड्स पे। दूसरी चीज आपसे पूछी है नेचुरल इंक्लिनेशन टुवर्ड समथिंग, आपकी प्रवृत्ति। इसके लिए हमारे पास इंग्लिश में वर्ड है प्रोपेंसिटी। प्रवृत्ति या रुझान को बोलते हैं प्रोपेंसिटी। ये वर्ड भी देख लेते हैं, बहुत बार हो चुका है ऑलरेडी, आपको आना चाहिए। प्रोपेंसिटी, तो कहाँ है भाई प्रोपेंसिटी? स्पेलिंग थोड़ी सी गलत लिख दी मैंने। हम्म, तो ये रही propensity. He has a tendency या प्रोपेंसिटी टू फॉरगेट नेम्स, उसकी प्रवृत्ति है नाम भूल जाने की, किसी का भी नाम सुनता है पर बाद में भूल जाता है, नेचुरल हैबिट है। तो इसको टेंडेंसी, प्रोक्लिविटी या इंक्लिनेशन भी बोलते हैं। फिर एक और वर्ड आपके पास one word, open headedness. Open headedness इसका मतलब है दिल दिमाग खुला। तो इसके लिए अपने पास वर्ड है मैग्नी। मैग्नी मतलब बड़ा और हेडेडनेस मतलब आपका दिमाग। तो इसके लिए अपने पास वर्ड है एनिमिटी। देखो एनिमस मतलब दिमाग या दिल, मैग्नी मतलब बड़ा, दोनों को जोड़ देंगे तो बन जाएगी मैग्नानिमिटी। मैग्नानिमिटी दरिया दिली या खुला दिमाग, मैग्नानिमिटी। इसको म्यूनिफिसेंस या जनरोसिटी भी बोलते हैं। ऑफ कोर्स ये वर्ड भी हमारी वोकैब शीट में हो चुका है, आराम से चेक कर लेना। चलो तीनों हो गए, चारों वन वर्ड दिमाग में बैठ गए, बड़े आगे। चलो अच्छा, ये सिल्यूट जो है ना, इसका एक बहुत अच्छा सिनोनिम है कंटोर्स। यही दिखाना पड़ेगा आपको शीट के अंदर, जितना हो सके रिवीजन कर लो, है ना, आधे घंटे की class है। कंटोर्स, सिल्यूट तो ठीक है आपने सीख लिया, रूपरेखा बोलते हैं, रूपरेखा का एक एडवांस सिनोनिम है कंटोर। बढ़े आगे, हम्म, आ जाओ नेक्स्ट वर्ड पे। आ, नीचे पीडीएफ रखिए, पीडीएफ से निकाल लेना सभी क्वेश्चंस और उनकी एक्सप्लेनेशंस। सूटेबल वर्ड को पूछा है आपसे, और वो वर्ड जो फर्स्ट ब्लैंक और सेकंड ब्लैंक दोनों में सेट बैठ जाए। चलो, the court ordered the husband, court ने हस्बैंड को आदेश दिया, और क्या, to provide a dash allowance, कि वो एक डैश टाइप का अलाउंस दे, और किसको दे, टू हिज वाइफ, अपनी वाइफ को, और कब, आफ्टर द डिवोर्स, तलाक के बाद। तो ये टाइप का कोई स्पेशल टाइप का अलाउंस है, इन चारों में से एक मीनिंग आपको लगाना है। दूसरा वर्ड है, as a notorious side effect of technology people lose their dash as they go out of work. एक बहुत ही नोटोरियस, नोटोरियस का मतलब होता है कुख्यात, एक बहुत ही कुक कुख्यात जो साइड इफेक्ट जो है टेक्नोलॉजी का, उसके तौर पे लोग जो हैं लूज कर देते हैं, खो देते हैं अपनी इस चीज़ को। जैसे ही वो गो आउट ऑफ वर्क होते हैं उनसे उनका काम छिन जाता है। तो टेक्नोलॉजी जैसे ही ऊपर आएगी लोगों से उनका काम छिनेगा, मैनुअल काम कंप्यूटर्स करेंगे, और ये एक नोटोरियस साइड इफेक्ट है, टेक्नोलॉजी का एक बुरा इफेक्ट होता है ये वाला। अब देखो ये एडवांस वर्ड है, मुझे पता है आप में से 90% लोग इसका आंसर नहीं कर पाएंगे, एक ट्राई दे लो फिर मैं करवा देता हूँ।
चलो, आपने एक वर्ड सुना होगा सस्टेन। सस्टेन का मतलब होता है सर्वाइव करना। और कैसे सर्वाइव करना? मुश्किल हालातों में। जैसे आई कुड नॉट सस्टेन या I can not sustain in this environment, मैं इस माहौल में नहीं रह सकता, मतलब मैं सर्वाइव नहीं कर सकता, मुझे अच्छा माहौल चाहिए। आपने सुने होंगे ना वर्ड्स। सस्टेन से ही हमने एक वर्ड बनाया है वर्ब से सस्टेनेंस। सस्टेनेंस का मतलब हो गया सर्वाइवल, नाउन बन गया ये। सस्टेन मतलब जिंदा रहना, सर्वाइवल मतलब जिंदा रहने का काम, सस्टेनेंस, ठीक है। अब सर्वाइवल क्या होता है? सर्वाइवल होता है आपका व्यापार, आपकी जॉब, आपका रोजगार। इसलिए सस्टेनेंस वर्ड का मतलब हो गया आपका रोजगार, आपकी रोजी रोटी, क्योंकि वही तो आपका सर्वाइवल है अल्टीमेटली। तो काम तो कुछ करोगे ना, दुनिया में रह नहीं सकते बिना काम किए। तो ये जो सस्टेनेंस वर्ड है ना, ये रोजगार का सिनोनिम है, और इसीलिए ऑक्यूपेशन, लाइवलीहुड और जॉब, ये तीनों ही इसके सिनोनिम्स हैं। बात आई समझ में? तो ये जो सेकंड वाला है, लोग लूज कर देते हैं अपने रोजगार को, उनकी जॉब्स, उनके बिजनेस खत्म हो जाते हैं, क्योंकि वो गो आउट ऑफ वर्क हो जाते हैं। तो सेकंड वाले में तो चारों ही सेट बैठ जाएंगे। यहाँ पे ऑक्यूपेशन भी आ सकता है, लाइवलीहुड भी आ सकता है, सस्टेनेंस भी आ सकता है और जॉब भी आ सकता है। लेकिन फर्स्ट वाले में इन चारों में से एक ही सेट बैठेगा, वो बैठेगा सस्टेनेंस। सस्टेनेंस अलाउंस का मतलब है सर्वाइव करने जितना पैसा अपनी बीवी को देना होगा डिवोर्स के बाद में, ताकि वो जिंदा रह सके। आ रही है ना बात समझ में? तो सेकंड में तो चारों ही सही हैं, ये चारों का मीनिंग है आपकी रोजगार। फर्स्ट के अंदर चारों नहीं आएंगे, ऑक्यूपेशन अलाउंस कुछ भी नहीं होता, लाइवलीहुड अलाउंस जो है ऐसा कोई वर्ड नहीं होता, जॉब अलाउंस भी कोई वर्ड नहीं होता, वो जो वर्ड होता है वो होता है सस्टेनेंस, सस्टेनेंस अलाउंस। चलो अब ये सस्टेनेंस अलाउंस जो है ना, इसके लिए एक एडवांस वर्ड है हमारे पास, एलिमनी। ये वो ये बताता है शादी होने के बाद, मतलब डिवोर्स होने के बाद में जो अपनी वाइफ को आप सस्टेनेंस अलाउंस देते हैं, उसके लिए एक वन वर्ड है एलिमनी। तो ये वन वर्ड भी आपको याद रखना है। इस केस के अंदर आपका आंसर बन जाएगा बी, क्योंकि बी तो यहाँ भी सेट बैठेगा और यहाँ भी सेट बैठेगा। अब ये एलिमनी वर्ड को याद रखना है, इसी क्विज के अंदर कहीं पे आगे एलिमनी आएगा, वहां पे आपको फिर से रिवीजन करना है। आ जाओ नेक्स्ट पे, कॉलम ए और कॉलम बी को मैच करना है। पांच यहाँ पे वर्ड्स हैं और पांच इनके मीनिंग्स हैं, है ना। जैसे मान लो ए जो है मैच हो रहा है फोर्थ के साथ में, सी मैच हो रहा है फर्स्ट के साथ में, तो एक ट्राई दो आप पहले, फिर मैं एक एक वर्ड को मीनिंग के साथ में कनेक्ट करूंगा। चलो सबके लास्ट में मोनी आ रहा है। अब ये मोनी वाले पांच ही वर्ड्स हैं जो आपको परेशान करते हैं। देखो एलिमनी अभी करवाया मैंने आपको, सस्टेनेंस अलाउंस हो गया कनेक्ट, बी से कनेक्ट हो गया वन। अब ये parsimony, testimony, hegemony, acrimony. Parsimony का मतलब होता है कंजूसी, कंजूसी, कंजूसी के लिए हमारे पास वर्ड है कौन सा इनमें से? एक्सट्रीम स्टिंजीनेस। स्टिंजी मतलब कंजूस, स्टिंजीनेस मतलब कंजूसी, पार्सीमनी मतलब एक्सट्रीम कंजूसी, एक्सट्रीम जो है स्टिंजीनेस, ठीक है। तो पार्सीमनी इससे कनेक्ट कर लेना। इसी से एक वर्ड बनता है पार्सीमोनियस। पार्सीमोनियस, पार्सीमोनियस मतलब निहायती कंजूस। हेजेमनी का मतलब होता है लीडरशिप, इससे वर्ड बनाते हैं हम हेजेमोन। जैसे US is the hegemon of the world, US दुनिया का लीडर है। जैसे आ, Google, Google is the hegemon of IT industry. Google दुनिया की आईटी इंडस्ट्री का लीडर है। हेजेमॉन हेजेमनी रखता है, तो हेजेमनी को हम कनेक्ट करेंगे लीडरशिप से, सी को चार से। पार्सिमनी हो गया। एक्रीमनी का मतलब होता है कड़वाहट, किसी के लिए बुरी भावना, और कड़वाहट का वर्ड है हमारे पास अच्छा, रैनकॉर, रैनकॉर है ना, एक्रीमनी रैनकॉर, एक दूसरे के। अब ये याद करने पड़ेंगे आपको, मनी वाले पांच वर्ड हैं, पांचों को एक साथ दिमाग में बैठा लो। एक्रीमनी मतलब कड़वाहट, कड़वाहट को बोलते हैं बिटरनेस या बिटरनेस या रैनकॉर। लास्ट बचा टेस्टिमनी, ये बड़ा कॉमन सा वर्ड है। टेस्टिमनी का मतलब होता है गवाही, गवाही जो कोर्ट में दी जाती है, तो इसको हम बोल सकते हैं एविडेंस और स्टेटमेंट, है ना, गवाही। पांचों कनेक्ट हो गए। बी के साथ में कनेक्ट करेंगे हम आ, वन को, एक्रीमनी के साथ में करेंगे पांच को, हेजेमनी मतलब लीडरशिप यानी कि चार, पार्सिमनी मतलब कंजूसी यानी कि दो, टेस्टिमनी मतलब गवाही यानी कि थर्ड। चलो आगे मैंने वैसे इनको उसमें नोट्स में डाल दिया है, आराम से आप बाद में भी रिवीजन कर सकते हो। अब देखेंगे आज के लास्ट क्वेश्चन को, number 97, understanding of past events. जो आपके साथ भूतकाल में हुआ है उसकी अंडरस्टैंडिंग, उसकी समझ को क्या बोलते हैं। जैसे अभी आपके साथ कुछ हुआ, अभी तो आपको समझ नहीं आया, आज से 10 साल बाद आपने मुड़ के देखा और जो आपको समझ आई उस समझ को पास्ट इवेंट्स की क्या बोलेंगे वन वर्ड से? सर्कमस्पेक्शन, रेट्रोस्पेक्शन, इंट्रोस्पेक्शन या हाइंडसाइट। चलो ये चारों वर्ड्स बने हैं स्पेक्ट से। स्पेक्ट और साइट दोनों रूट्स हैं, इन दोनों का मतलब होता है सी करना यानी कि देखना, ठीक है। साइट का मतलब होता है नज़ारा, स्पेक्ट से ही बना है स्पेक्टेटर यानी कि नज़ारा देखने वाला दर्शक। स्पेक्ट और साइट दोनों का मतलब है देखना। इस रूट को पकड़ लोगे तो चारों वर्ड दिमाग में बैठ जाएंगे। पहला वर्ड है इंट्रोस्पेक्शन। इंट्रो मतलब अंदर और स्पेक्शन मतलब देखना। तो इंट्रोस्पेक्शन का मतलब हो गया अपने अंदर झांकना, अपनी कमियों को, बुराइयों को समझना, इंट्रोस्पेक्शन। फिर वर्ड है एक रेट्रोस्पेक्शन। रेट्रो मतलब भूतकाल यानी कि पास्ट, स्पेक्ट मतलब देखना। तो रेट्रोस्पेक्शन मतलब अपने पास्ट में झांक करके देखना मेरे पास्ट में क्या क्या हुआ था। अब ध्यान ये देना, रेट्रोस्पेक्शन एक नाउन है, ये अंडरस्टैंडिंग ऑफ पास्ट इवेंट से मिलता जुलता है, लेकिन इसका आंसर रेट्रोस्पेक्शन नहीं है। अभी देखना आगे कैसे। तीसरा वर्ड है हाइंडसाइट। हाइंड मतलब पीछे का, साइट मतलब नजर या अंडरस्टैंडिंग। हाइंडसाइट का मतलब होता है पास्ट इवेंट्स की अंडरस्टैंडिंग। अब इन दोनों वर्ड्स में कंफ्यूजन हो रहा होगा ना आपको, सर यहां भी पास्ट में देखा, यहां भी पास्ट में देखा। देखो रेट्रोस्पेक्शन एक ऐसी प्रोसेस है जिससे हाइंडसाइट निकलती है। बात आ रही है समझ में? जब आप रेट्रोस्पेक्शन करते हैं ना पास्ट में, तब आप क्या निकालते हैं? आप हाइंडसाइट को निकालते हैं, पास्ट की अंडरस्टैंडिंग को निकालते हैं। तो ऑफ कोर्स ये दोनों वर्ड्स कनेक्टेड हैं एक दूसरे से, लेकिन ये उस प्रोसेस का नाम है और ये उस प्रोसेस का फाइनल प्रोडक्ट है। जैसे पढ़ाई यानी कि स्टडीज, और दूसरा है सक्सेस। अब आप बोलो सर स्टडी से ही सक्सेस मिलती है, दोनों एक ही बात है। नहीं, पढ़ाई तो प्रोसेस है, प्रक्रिया है और इससे सक्सेस निकलेगी। तो रेट्रोस्पेक्शन पास्ट में झांकने की प्रक्रिया है और इससे समझदारी निकलेगी, हाइंडसाइट निकलेगी। इंट्रोस्पेक्शन आपने देख लिया, ये तीनों वर्ड हो गए। अब चौथा बचा सरकमस्पेक्शन। सरकम मतलब सर्कल, सरकम मतलब गोला, सरकम मतलब चारों तरफ। जब आप स्पेक्शन देखते हो, स्पेक्शन मतलब देखना, सरकम मतलब चारों तरफ। तो आप कैसे आदमी हैं? आप एक ऐसे आदमी हैं जो बड़े चौकन्ने रहते हैं, जहां भी जाते हैं अपनी गोल गोल गर्दन घुमा के चारों तरफ के नज़ारे को समझते हैं, मेरे आसपास क्या हो रहा है। तो सरकमस्पेक्ट से ही आपको आती है सरकमस्पेक्शन, जिसका मतलब होता है केयरफुलनेस, सजगता। इसको इंग्लिश में बोलते हैं अवेयरनेस। ठीक है, सरकमस्पेक्शन वाला आदमी कौन होगा? बहुत ही अवेयर होगा, बहुत ही केयरफुल होगा, बहुत ही चौकन्ना रहने वाला आदमी होगा। तो ये अलग वर्ड है, सरकमस्पेक्शन को सरकम प्लस में स्पेक्ट से जोड़ना है। डिटेल में करवा दिया, मेरे ख्याल से अब दिक्कत नहीं आएगी। चारों को जोड़ करके हमने तोड़ करके यहाँ रख दिया है। सरकमस्पेक्शन मतलब केयरफुलनेस या कॉशियसनेस, रेट्रोस्पेक्शन मतलब examination of the past, introspection मतलब सेल्फ एग्जामिनेशन, अपने गिरेबान में झांकना, और हाइंडसाइट मतलब पास्ट एग्जामिनेशन से निकलने वाली अंडरस्टैंडिंग, हाइंड प्लस में साइट। चलिए ये रैप अप करेंगे आज के सेशन को। अब तीन क्वेश्चंस आपको दे रहा हूँ क्विज के तौर पे। नंबर 98 सेकंड लास्ट के लिए एक वन वर्ड बताना है आपको इन चारों में से, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका। नंबर 99 चाइल्ड लाइक इनोसेंट को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इनोसेंट मतलब भोला वाला, चाइल्ड लाइक मतलब बच्चों जैसा। तो बच्चों जैसे भोले वाले के लिए कौन सा वर्ड लगाओगे? इंजेनुअस, सीजन्ड, इंजीनियस या सोफिस्टिकेटेड। और लास्ट क्वेश्चन है, एबुलिएंट का एक सिनोनिम आपको बताना है, इस वर्ड का क्या मीनिंग है और कैसे इसका सिनोनिम आप चूज करेंगे। तीनों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट सेक्शन में मिलेंगे इसी वीडियो के नीचे फर्स्ट कमेंट के अंदर। साथ ही आपको इस पूरे क्विज का सॉल्यूशन भी तीनों का मतलब इन जो है वीडियो, वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। तो वहां से आप क्विज में कितने मार्क्स मिले जरूर बताना। आठ तो कुछ क्वेश्चन यहाँ हो गए और तीन ये हो गए, मतलब टोटल आठ और तीन ग्यारह क्वेश्चन आपके सामने हो गए हैं। आउट ऑफ इलेवन कितने मार्क्स मिले जरूर से बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। नेक्स्ट वीक फिर से मुलाकात होगी। अच्छा, जो लोग कोर्सेज में हैं इन क्लासेस का फुल वर्जन आपको अभी कोर्स में मिल जाएगा, बाकी के बचे हुए क्वेश्चन और क्विज का सोल्यूशन। यूट्यूब पे हम कोशिश कर रहे हैं कि तीस मिनट से ज़्यादा लंबी क्लास ना रखें, क्योंकि सबका पेशेंस लेवल इससे ज़्यादा का नहीं होता। कोर्सेज अवेलेबल हैं, ऐप को डाउनलोड करें। राइटिंग का, एसएससी का, बैंकिंग का कोई भी क्वेरी होती है, ये टीम का नंबर है, इससे व्हाट्सअप करके आप बात कर सकते हैं टीम से। Until then, signing out.